नमस्कार मित्रो बुक बड़ एकेडमी माँ रूतुर राण आपनु हार्दिक स्वागत करूँछूू। आर एवारे समगर गुजरात माँ बुक बड़ एकेडमी गांधिनगर द्वारा मोगटेस नंबर2 नू आयोजन करवामा आवि होतू। आज अहीं आपडे चर्चा करी शू एज मोग टेस्ट नंबर टुमा पुछायला गुजरातना इतियासना प्रश्णोना जवाबोनी विश्त्रूत सम्झूती विशे अगवना वीडियो मा आपड़े मोक टेस्ट नंबर एक ना पुछायला गुजरात ना इतियास ना प्रस्णों नी जवाबोनी चर्चा करी हती अशा राकू छू एपण वीडियोस तमें जोया जशे जो नह जोया होई तो अमारी यूटूब चैनल बुक बड़ना नाम थी छेज जेना उपर तमें जई ने ए वीडियोस जोई शको छो अने पसंद आवे तो लाइक पन करी शको छो अने शेर अने सब्सक्राइब पन करी शको छो अहीं आपड़े चर्चा करीशू मोक टेस्ट नंबर बेमा पुछायेला गुजरातना इतियासना प्रश्णों ना जवाबो नी तो चर्चा करीए पहला त्प्रश्ण नी मोक टेस्ट नंबर बेमा पुछायो तो इतियासनों एक एवो प्रश्ण कि नीचे आपेला यूरोपियन प्रजाना गुजरात मां सव प्रथम आगमन ना करम ने योग्य रिते गोठो अप्शन आपेला छे नंबर 1 अंग्रेज, 2 पॉर्टुगीज, 3 डर्च अन 4 फ्रेंच वाँ प्रस्थना जापनी चर्चा करिये तो अपना गुजरात मां के बारत मां अपने इटली तो खबर जाशे के सव प्रथम आउनारी प्रजाती कई हती तो पॉर्टुगीज अपने यहां पेलूद लखी शूँ के गुजरात मां सव प्रथम आउना रहता पॉर्टुगीज अप उटुगीज लोकों निवाद करिये तो अपड़ा गुजरात ना इतिहास मा जयारे सल्तनत युगनू शाषन हतू यहला के सल्तनत कालीन शाषकोनू शाषन हतू ते समय एक साषक हतो जेनू नाम हतू मुजफर शा बिजो एना समय गड़ान निवाद करिये तो भारत ना इतिहास मा इस्विशन पंदर सुने 26 मा जयारे भारत उपर बाबर नू आकरमन थशेत यारे दिल्ली नी गादी उपर इब्राहिम लोधी नामनो शाषक बैठो हतो अन एज समय गड़ाम अपड़ा गुजरात मा सल्तनत कालिन जे समय गाड़ों बतायों जे एज समय अपड़ा गुजरात मा कौनू शाषन हतू तो मुझभफर सा भी जानू अना के वाज़े के बाबरे जयारे बारत उपर आकरमन करियो ती आरे एज मुझभफर सा भी जाये पोर्टू गिजोनी मदद मागी हती एज सल्तनत कालिन गुजरात ना समय गाड़ा मा इस्वीशन पंदर सुने त्रेपन मा जारे मुझभफर सा त्रिजानू शाषन हतू त्यारे पोर्टू गिजो ये आखुद दीव जीती लिदू हतू अने पंदर सुने ओगंड सा हीटना समय गाड़ा मा जारे अहमद शाह त्रिजानू शाषन हतू त्यारे पोर्टू गिजो दमध पन जीती लेशे अने त्यार बाद त्याहा पोताना व्यपारी मतगो स्थाप से अने त्यार बाद आवनारी प्रजाती कई हती तो चर्चा करिये अंग्रेजो विश्टू अंग्रेजो नी बाद करिये तो च्यारे बारत मा मुगलोनू शाषन अतू त्यारे अंग्रेज लोकोई जहांगीर ना दरबार्णी मुलाकाट लिदी हती अने दिगारियोंने नाम पन आपने खबर जाशे कैप्टन होकिंग्स अनने सर टॉमस रो पन जहांगीर भारत मा वेपार करवानी परवानगी कोने आपे छे तो सर टॉमस रो ने अने एनाज लिदे केवाई छे इस्विशन सोड़सों ने तिर मा अंग्रेज जो ये पोतानू वेपारी मतक सव प्रथम सूरत खाते स्थाप्यों हतु अने अंग्रेज इस्ट इंडिया कंप्णी ना आम्थि आपने उडखिया छी है अने आज अंग्रेज इस्ट इंडिया कंप्णी ना भाग रुपेलों को ये पोतानू सव प्रथम वेपारी मतक सव अपड़ा गुजरात ना सूरत खाते स्थाप्यों हतु अने अपढ़ा यह आखOOD कहीं शकी है कई पोर्टुगीज पाठी वीजा अवनार में प्रजा भारत मा कहीं हती तो अंग्रेज वा हत रिजा कर्म में अंग्रेज। तो गुजरात मा पॉर्टुगी जो एना पछी अंग्रेजों आउसे अन्य अवे अंग्रेजों पछी कौन आउसे तो सव प्रथम वेपारी मथक सुरत खाते जा स्थाप्यों होतु है अंग्रेज अन्य लोको जहां गिरना समय गाड़ा माझ सुरत मा पॉताना वेपारी मथक सुरत खाते अन्य डच लोको नी वायत करिया तो एक डच वेपारी वन डर ब्रोक पोतानू सव प्रथम वेपारी मथक जहां गिरना समय गाड़ा माझ सुरत खाते स्थाप्यों है प्रथम पॉर्टुगीज पछी अंग्रेज एन्ना पछी आउसे डच अन्य छेल्ले आउसे फ्रेंच आउसे इस वीशन सोर्षोने सडशट माँ अपड़ा सुरत माँ पूतानू वेपारी मतक स्थाप्यों हतु आज आवानो क्रम अपनने प्रस्न माँ पूछे गुजरात मा सव प्रथम आगमननो क्रम हशे तो आरीत आपले लखी शकीशु के सव प्रथम पॉर्टुगीज आवे आता त्यार बाद अंग्रेज त्यार बाद डच अन्ने त्यार बाद फ्रेंच आज प्रश्न जो भारत ना इतियास ने पूछे होई के निचे आपल यूरोपियन प्रजा ने भारत मा सव प्रथम आगमनना क्रम ने योग गेरीते खुछ तो सव प्रथम प्रथम प्रजा आवा वाडी तो पॉर्टुगीज आ जाशे पन अहीं पॉर्टुगीज आवे बारत मा आउसे डच अने डच पछी आउसे अंग्रेज पढ़िया आपने कुझरातना इतियास ने प्रश्न पुछे होई इतले आपने यहां जो भारत मा आउनारी प्रजा पॉर्टुगीज एना पछी अंग्रेज एना पछी डच अने पछी फ्रेंच हावे जवाब सम्राइया मुख सो अंग्री जो बतायाए से प्रथम क्रम करम है जाने लकें अनों या लखिशू डच लोकू आप या फ्रेंच लोकू आ पलाई छे 9 यो धूत हां सौथी पहला आउसे पोट्टुगी जो, एना पची आउसे अंग्रे जो, एना पची आउसे डच लोको, और एना पची आउसे फ्रेंच लोको नेक्स्ट क्वेश्चन जोईये तो, प्रस्ना पुछियो छे, निचेना बनावोने समयानू क्रम मा गोठो चार ओप्चन आपेला छे, जिमां पैलो चिक्रम छे दराशना सत्याजर, बिजो छे खिडा सत्याजर, त्री जो छे बोरशद सत्याजर अने चो आथो आपेलो छे, 12 डोली सत्याजररर्र अपना गुजरातना इतियास मा आ जे चार बनाव अथवा तो आ जे चार सत्याग्रह थाएला छे एना समय गाणानी नोध लईये तो आपनने जवाब सिधे सेधों मडिये शे For example, थराशना सत्याग्रह क्या रे थियो हतो तो थराशना सत्याग्रह थियो हतो इस विशन ओगणी सो ने त्रीशमा बोर्शत सत्याग्रह क्या रे थियो हतो तो ओगणी सो त्रेविशमा बारडोली सत्याग्रह नी वाद करिये तो ओगणी सो सत्याइशमा थाशे जहारे खेडा सत्याग्रा थाशे ओगणी शो अधार किया कलते में कहीने कली कली 107-2019-2020-2020 इने सम्मा गालोपन बुलाई जे पोन आपणा है याद राकी शू nope कहानक खेडा सत्याग्रास बिशना 9 किया कि श्याग्राम चो डर्यू alltså जे आपणे नंबर ब्यमा लग्खेलो जे खेडा सत्याग्रा अपची कईयो थाशे तो गणिसो डार खेडा सत्याग्रा निवाद करली दी पची क्रम आउशे जे खेडा सत्याग्रा पची क्रम निवाद करिये तो बार डोली सत्याग्रा बतावेलूचे इसवीशा नोगली शत्याविश तो आपणे एना पची लग्षू चोथा क्रमे आपेलू बार डोली सत्याग्रा अने छेलले ऊगणिशने त्रीश माँ थत्याओ ध्से दरासना सत्याग्र तो यदे आपील जी प्रफमक्रम आपेलूचे दरासना सत्याग्र य्दे लग्षू ऐस साचो 구rom option D maa आपेलो छहे ८र दो छाछो प्रस्न नहां पची मोढोरिय च शमलाट असोख व festa n लीचान माग्य घू्टोर्व युई वाक्य खोटु जे चार ओप्षण आ lu जन्यू गंफ्षी द该ुटाइं अलब सथिख आपूण पर येरे चार ओपियुक्तिक वाक्या मेगा अपैलू जे करजादे सवुराष्णा सुभा तरीके तुष्भाक नी निम्नुक करी हती अन्य ओप्शन डी आपेलो छे कि अशोक नो जुनागड नो सिलालेक ब्राम्मी लिपी मा तथा पाली भासामा मडी आवेलो छे मौर्य समराठ अशोक नी वाद करिये तो एक जैन दर्मनो ग्रंथ छे जैनू नाम चे दिर्ग निकाए अद दिर्ग निकाए नामना जैन दर्मना ग्रंथ मा अशोक विशेक एवी माहिती आपेली छे कि अशोक नी उत्पत ती कोई सुभद रांगी नामनी ब्राम्मन कन्या गन्यानी कुखह टी थैली हती है अन्य देश निकाल करवान मावी हतो लगा सामराजों छोड़ीने जवानी फरज पड़ी हती अणे जर्शामें सामराजिया छूडी ने जशे त्याँ आरे जञगल सिम्द निर्वासरी तवास्था मां स्थारी A Bunu assume Desational आई अशोक पुता ना तमाम भाईयों ने रंसकाशी है त्यावणłyे से अश्यास कार्वे में जशे पन पाउक連ождरों 9 ने रंसकाषी। और पोतांना नहों नुमवानू क्शत्रिय भायोंनी फत्या करया पछिक सत्ता उपर ब्यासो हाणू प्रहेट ना करशे पन तोपन सरुपात्मे हमानु राज्याभिषक न थाईशक्यों पोतांना तमाम भायोंनी हत्या करी दिदा पछिकこんな है पण एक सटमार्य में अस्वंगुश्यान राज्याभिशेक पतानों राज्याभिशेक करावीलो जे तो पैल्लोज अप्छन आपएलो छे कि इस विशन पूर्वे बस्चोने ःगनो सित्त्यर यह पैल इक न आश्वास अनुख 또 ऑहो शे गाल जे राज्याभिशेक थायाना आंठ पची यिटले के इसलीजन पूरें बसोने 60 मा कलींग नुगने युद तयू ओधू लिए दिखे लबीजू वाग्य तो साथ चुछे के आवियो त्यारे तेनों सौराष्णों सुबों तुष्पाक हतों। एलो ओप्शन C पण सत्य ओप्शन D नी वाद करिये तो एवू उल्लेक करेलो छे या ओप्शन D मा के अशोक नो जुनागणों सिलालेक ब्राम्मी लिपी मा तथा पाली भाषा मा मड़ी आवेलो छे। पाली भाषा जे एटले B C अने D अत्रण वाक्यों साचा जे जैरे ऑप्शन A मा के दूछे इस विशन पूर्वे बस्षोन एगनायासी मा आशोक नो राज्याभिषेख था होतो या खोटू जे कहांना के अकिकतमा आशोक नो राज्याभिषेख था होतो इस विशन पूर् जर्म सबानू आयोजन कया साचा के कराविव हतूं चार ओप्शन आपेला छे ऑप्शन A दर्षेन प्रथम, अप्शन B धरसेन बी जो आप्शन C द्रोवसेन प्रथम आपेलो छे द्रोवसेन बी जो हावे जैन दर्म सभानी वाद करिये तो आपड़ा आखा इतिहास मा कूल दर्म सभावनु आयोजन बे वखत करवा मा आविलू जे जमा प्रथम जैन दर्म सभानी वाद करिये तो ए मौर्य वन्षना समय गाडा मा एनू आयोजन थाशे जारे बिजी जैन दर्मसबानू आयोजन एनी वाद करिये तो ए आपड़ा गुजरात ना इतिहास मा मैत्रक वन्षना समय गाड़ामा थाशे पहलीज जैन दर्मसबानू आयोजन मौर्य मंशना स्थापक चंद्रागुप्त मौर्य कराऊशे इस्विशन पूर्वे त्रण्सो मा पाटली पुत्र मा अचारिय स्थोली बद्रनी अध्यक्षता मा चंद्रागुप्त मौर्य पहलीज जैन दर्मसबानू आयोजन कराऊशे अहीं आ प्रस्णा पूछेलो छे कि बीजी जैन दर्मसबानू आयोजन कईया साशा के कराव्यू हतु। तो हमलाज आपने चर्चा करी हैं कि A कईया वंस ना समय गाडामा बीजी जैन दर्मसबानू आयोजन थाशे तो A कईयो वंस आउशे मा मैत्रक वंस। मतलब कोई मैत्रक वंस नोज राजा आशे जे बीजी जैन दर्मसबानू आयोजन कराव्यू है। पने या ओप्शन उपर आपने नजर नाकिये तो चारे चार ओप्शन मा जे राजाओ आपिला आशे ए चारे चार साशा को अथवातो राजाओ मैत्रक वंस नाच्छे। पने शाचा जवाब नी चर्चा करिये तो मैत्रक वंस नाच्छना समय गाडा मा एक महान शाशक वो थई गयो छे जे पोते महान शिवन उपाशक हतो। पन पची एने आगर ना समय गाडा में लेगे भोताना आउनारा जीवन ना समय गाडा मा भले पोते शिवन उपाशक हतो तो पन पची थिए जैंदर्म अंगीकार करशे। जहिन दर्मंगी कार कर या पाची यो अधुम से न दर्म में अधु़। मतरही उपपाश्क कोई तो तो सब्सक्राइ ज़ेए योध। अने केवाई जे गेनने पोताना सासंकार दर्मियान इस वीशन पांचोने बार मा वल्भी मा बीजी जैन दर्म सबानू आयोजिन करावियो हतु अने आ बिजी जैन्दर्म सबानी अध्यक्षता जे जैन्दर्मना साधु ये लिदी हती ए जैन्दर्मना साधुनु नामतु देवार्धी स्रमास्त्रवण आ ऐटेजि än प्रस्रशिक्षता अध्यक्षता मा अध्यक्षता मा मैत्रक वंसद्रवण छे जैन्दर्मना सबाना आयोजं कराओ से उप्शंद्रcking द्रुवशेन प्रथम पच्छी नो प्रस्ण जो ये तो प्रस्ण भूचाए वे जे के राश्ट्राकूट वन्षना कया सासर के मौडा सा उपर आक्रमन करी ने राजा सीयक ने पराजे आपे होतो अब प्रस्ण भूचाए वे जे राजावना नाम आपे लाजे लोकोनी चर्चा करिये तो अचारे चार शाषको राश्ट्रकूट वन्षनाच छे जमां भारतना इतियास निवाद करी है तो मूड रूपे भारतना इतियास मा राश्ट्रकूट वन्षनी स्थापना करी हती दंती दुर्गे अने आज दंती दुर्ग फुतानों वन्स क्यास थाप से राजधानी कौने बनाव से तो आज दंती दुर्गे फुतानी राजधानी गोशित करी है ती मान्य खेटने पनि यहां वाज चाली रही छे अपड़ा गुजरातना इतियास नी राण के प्रस्ता माँ चो खुज कीदू छे कैया शासे के मोडासा उपर आकरमन करीना राजा सियक ने पराज आपयो होतो अपड़ा गुजरातना इतियास मा राष्ट्रकूट वन्सना राजाओनी चर्चा करी है तो करकराज अने कुरुष्ण राज त्रिजो आप बे राजाओ अपड़ा गुजरातना इतियास मा जोवा मलेला छे जो मां बात करिये करक राजनी तो आ करक राज अपड़ा गुजरातमा राश्टरकूट वंस नो पायों नाके होतो और इतियास कारोब बतावे जे के ए करक राज नामनों राजा आ अपड़ा गुजरातमा पोतानी राजधानी तरीके खेटक ने गोशित कर से अने समय गड़ा मा उडखायलू खेटक इले अत्यार नू आपड़ू खेडा अने वाद करिया कुरुष्ण राज त्रीजानी तो आ कुरुष्ण राज त्रीजो जयारे सत्ता उपर आउसने त्यारे एने पोताना शाशन करदर्मियान मोडा सा उपर आक्रमन करियो हतु अने समय गड़ा मोडा समा परमार्वन्षी राजा सीयक नू शाशन हतु पन केवाई उशे के कुरुष्ण राज त्रीजो इटलो परतापी हतो के सीयक नामनो राजा यानी सामे टकी शक्यो नथी अने इटलेज केवाई उशे के कुरुष्ण राज त्रीजा आक्रमन करीने ए मोडा साना राजा सीयक ने पराजे आपयो हतो त्यार बादेवु पन केवाई उशे के ने मोडा सा जीतिया पछी छे उज्जैन सुधी कूच करी हती अने उज्जैन मापन परमार्वन्वन्व अने इस आशन द्वस्त करी ने उज्जैन पन पोताना आज तक लिदू हतो अने यहां जे प्रस्ना पूछे हो जे के राष्ट्रकूट वन्षना कया शासा के मोडा सा उपर आक्रमन करीने राजा सीयक ने पराजे आपयो हतो तो आप प्रस्ना नों आपनो सातों जवाब कर अप्षन डी कुरुष्ण राज त्री जो आवे नेक्स्ट क्वेश्चन जोई है तो यहां प्रस्ना आपेल हो जे के वन्षराज चावडाना पिता जै शिक्रिन उल्लेक नीचे नामा थी कया ग्रंथमा करवामा आव्यों जे अप्षन कहीं आपेला जे ए रत्नमाला बी ज दम यंती हावे वन राज चावडाना पिता जै शिक्रिनी वाद करिये तो अपड़ा इतिहास में आपन एटली हबर अशे के राजपूत कालीन यूग जे शरू थाई छे एमा कुल त्रण वंस नू शासन जे पहलो जे चावडा वंस एनना पछी आवसे सोलंकी वंस और एन चावडा वंस नी वाद चाले छे जैना स्थापक नी नौध लेवी वह तो इतिहास करो बतावे छे के पाटन मा चावडा वंस नी स्थापना वन राज चावडाई करी हती पन इतिहास नी वाद करिये तो इतिहास शरू थाई छे वन राज चावडाना पिता थी अवन कन्योजनों राजा भुवड पंचा सरूपर आक्रमन कर से कन्योजनों राजा भुवड पंचा सरूपर आक्रमन कर से त्यारे जैसिकरी यहनों सामनों न करी शक्यों अन्या युद्नू परिणाम सुवाई तो के वाई जे कन्योजना राजा भुवड ये पंचा सरूपर आक् पणे समय गाडामा जै सिख्री ना पत्नी जे रूप सुंद्री हता गर्भवती हता पणा अक्रमन थायू जैमा जै सिख्री नामनो राजा मृत्युपाम से निहत्या था से कंणोर ना राजा भूअड द्वारा पत्तिनी तो हत्या थाई गई से जै सिख्री नामनो राजा मृत्युपाम से पंचासर नामनो आक्णोर ना राजा भूअड छिन विली दू कहें ज बच्युँ न थी एटले रूप सुंद्री होताना बाई सुरुपालनी साथे भाग से अने जंगल मा निरवास्ती तवस्था मा रहेशे केवाई छे के रूप सुंद्रिये बाड़क ते जन्मा आप्यों छे आब बाड़क जंगल मा जन्मियों बाड़क वन मा जन्मियों एटले जे बाड़क नुँँ नाम वनराज पाडवामा आवि होतु आज आखी आपड़े चर्चा करी तमाम चर्चानों उलेख एक जे कृती मा जोवाम मडे छे अन्ये एक रूतीनु नाम छे रत्न माला अन्या रत्न माला नामनी कृतीनी रचना करी छे कवी कृष्ण हिंदी भाषाना कवी छे कृष्ण कवी जे रत्न माला नामनी कृती अथवातो ग्रंथनी रचना कर्छे अन्या रत्न माला नामना ग्रंथमा एवनराज चावड़ना पिता जय सिखरीनी जे कई पन चर्चा करी तमाम चर्चा रत्न माला नामना ग्रतमा लिखीत पूरावा स्वरूप मां आपने मढ़ी आविली जे माट्या प्रस्थनों साचो जाब थशे ए रत्न माला इटले के वनरा चाड़ना पिता जई सिक्रिनों लेख रत्न माला नामना ग्रंत मां थी आपने मढ़ी आवियो जे चर्चा करिया वेना पचिना प्रस्थना पूचियो जे बर्वाडा सत्या ग्रहनी सव प्रतम सुबेदारी कया व्यक्तिय लिदी हती ओप्चन आपेला छे A. अमरूत लाल सेट B. जवेर्चन मेगानी C. मनिलाल कोठारी D. अमरूत लाल आचारिया हवे बर्वाडा सत्या ग्रहनी वाद करिया तो असहकार ना अंदुलनना भाग रूपे गांधी जी द्वारा जे दांडी कुछ करवामा आवी हती ये दांडी कुछ नी माहीती खणा बदा लोकोये खणा बदा स्थड़ोये फेलावानी युद्ना बनावी हती अने वो केवाई जे के दंधुका तालुका ना लोको ने आजे दांडी कुछ ने एनाजे बनाव हता येना थी वाकेफ करवा माटे बै वेक्तियों ते एनी जवाबदारी लिदी हती अने बै वेक्तियों नाम हता अमरूत लाल से ठने जवर्चन मेगाणी अबनने तंधुका तालुका माजे शे अने त्याना लोको ने दांडी आत्रानी माहिती पूरी पाड़ुशे पन जयारे बरवाडा सत्याग्रा शरू थयो त्यारे एज बरवाडा खाते जे बरवाडा सत्याग्रानी सुपेदारी लिवानी वाज छे आ सुपेदारी लिदी हती अमरूत लाल अचारी है आपणे यहां जोई शगिये के मैं अहियां जे नामना उल्लेख करिया छे हमना जे चर्चा आपडे करिया एमा जे कोई पन नाम में उप्योग माली दा ए त्रणे नाम अहियां आपेला छे खाली एक नाम मनी लाल कोठारी न उप्योग थयो नथी अमरूत लाल सेट जाविरजन मेगानी अने अमरूत लाल आचारी है अत्रणे बरवाडा सत्याग्रह जे थयो छे नी साथे जोडायेला छे पन यहां जे प्रस्तना पुझे हो छे के बरवाडा सत्याग्रह नी सब्रतम सुबेदारी काया व्यक्ति ली थी तो ये सुबेदारी लेनार व्यक्ति हता अमरूत लाल लाचारिया अने आ सत्याग्रह इतले आपने पन खबर हवी स्थानिप जे कुमार अन। कुमारियों हती ये लोकों नी सेना ऊपन बरवड़ा सत्याग्रव दर्मियां उभी करवाम आव्याती स्थानिक कुमारों नी जे वानर सेना उभी करवाम आवी हती अने स्थानिक जे कन्याव हती कुमारी हती ए लोकों नी मारजर सेना उभी करवाम आवी हती ने इतले आपड़िये पनहीं याद रखू पड़ 누से मार सेना पड़ अने मार्जर सेनापन क्या सत्यागर सार्थे जोड़ाई ली छे बर्वाळा सत्यागर प्रस्तानी जर्जा करिया तो आप प्रस्तानों साचो जवाबाव से अम्रूत लाल आचारिया इटले के बरबला सित्यागरणी सव प्रथम सुभेदारी लेनार व्यक्ति हता अम्रूत लाल आचारिया नेक्स्ट क्वेस्चन जो ये तो गांधी जी अम्रूत लाल नो बंगलो बाड़े राखी ने त्यां सत्यागर आश्रम स्थाप्यों होता अन्य यहां पूछियो जे आपने समय गाड़ो तो आपने यहां कहीं शकी है क्या गांधी जी ये 25 में ओग्णिस्वन ने पंदर ना रोज कोचरप खाते चे बैरिष्टर जीवन लाल नो बंगलो हतो ये बाड़े राखी ने ये सव प्रतम सत्यागर आश्रम ने स्थापना करी है तो चाब्र मती आश्रम तो रहना 25 अ प्रस्तन ने यहां जे चर्चा करे लिए गांधी जी अम्दारमा कोचरप खाते स्थापना क्यारे करी हती तोहीं आपड़े साचो जवाब लखी शू अप्छन B 25 में ओक्णिस्वने पंदर पच्छी कई केवो प्रस्ना पुछेलो जे के मोहनलाल पंडिया औने संकर लाल परिखनू नाम कया सत्यागर साथे जुडायेलू जे अप्छन आपेलाचे A. अमदावद मिल मजूर सत्यागर B. बोर्चद सत्यागर C. खिडा सत्यागर औने D. बारडोली सत्यागर मित्रो जिए आपड़े मोहनलाल पंडिया नू नाम तो सांप्लेलू जाशे क्याक ने क्याक आपड़ा ध्यानमा आवेलू जे आपड़े जो सरकारी परीक्षाव नी तैयारी करता आशू तो मोहनलाल पंडिया नू नाम आपड़ा क्याक ने क्याक वाचवा माविल होशे विजाएक नामनी चर्चा करिए संकरलाल परीक तो आपड़ा माटे नव नाम होई शके अने यहां एटलेज आपड़े नामनों उल्लेख करेलो छे के मोहनलाल पंडिया अने संकरलाल परीक नू नाम का या सत्यागर शाथी जोड़ाएलू छे जवाबनी चर्चा करिए तो आप प्रस्तनों साचो जवाब आवसे ओप्षन सी खिडा सत्यागर गांदी जी जी आरे खिडा सत्यागर नी जवाबदारी लेशे त्यारे एज खेडा सत्याग्रह मा संकरलाल परेख नामना व्यक्ति खुबज महत्वनि भुमिका भजाव से अन्य कठलालना व्यक्ति मोहनलाल पंड्याई पन् आ सत्याग्रह मा सक्रिय भुमिका भजवियाती पाक निश्फड ग्योतो तो पन अंग्रेज सरकारे वदारे मुल्या आकी ने कर वसूलानू चालू राख्यो अग्योतों कर न भरी शक्ता ए लोकोनी जमीन जब्त करीले आमाउती गांधी जी जारे मुहनलाल पंडिया साथे चर्चा करी और गांधी जी वो आदेश करी आज़े सरकार द्वराज जे खेतरों जब्त करवामा आवे हाता ने खेतरों मा जे डुंग्डी ना पाक ने आलोको काफी-काफी न लिए आउता आज बनावना उपलक्षमा केवाई ज़े के मोहनलाल पन्टिया ने जेल पन थई थी पन ज्यारे मोहनलाल पन्टिया thi छुतिने बाहर आँव से त्यारे गहानती जीह अन् tyre डुंगडी चोर कही ने संब्धिया थी आपने प्रस्ठां पुचे लो ज़ेखे मोहनलाल पंडियाने संकलाल परिखनु नाम काया सत्याग्र साथे जोड़ायलूजे तो यहां प्रस्थन आपड़े साथ जवाब लखीशू ओप्षन से खेडा सत्याग्र अगर ना प्रस्थन नी चर्चा करिये तो अहीं आ प्रस्थना पुछी हो छे इस वीशन अडार्सोंने सत्तान ना विपलाव पची गुजरात मा हत्यार बंदीना पगलाने अमल करवानू कारिये सरकारे कौने सौंपी होतु ूप्षन आपलाचे कर्णल स्ट्वार्ड, डू आपफेलोचे कर्णल सेक्स्पिर, ऑप्षनसी आपलोचे कर्णल एलेकजेंडर वॉकर अने ॹट् प्रसना जवाब नी चर्चा करिये तो अधार्सोंने सत्तावनों विपलव ज्यारे पूण थसे त्यार बाद अपला गुजरात मा जिटली पन अशांती फेलाई लियाती आ अशांती ने डामवा माटे अंग्रेज सरकारे फुतना असरकारक पगलाव बरवानी शरुवात करि ही अती आपड़ा गुजरात मा पॉलीटिकल एज़ंट अथ्वा तो बरोडा ना रेसिडेंट करनल तरीके कारीयर हतता करनल सेक्सपियर अंग्रेज सरकारे आ अथियार बंदिनू काम करनल सेक्सपियर ने स्वाप यूं आज हत्यार बंदी ना काम माहेड लगए गुजलियात मां जी हत्यार बंदी हवे करवानी छे गामे गामे जी लोकों पासे अथे अथे अहत्यार होता ए तमाम धप्त करवानी वात हती काहां के जे असांती फेलाएली जे 8070 विपलाव बजी ने डामवा नी वाद आती अंग्रेज सरकार द्वारा एमा खुब भज सारायवा प्रयक्त नो थाशे ए लोको नी वाद करिये तो अने जे मा ए लोको ए हथियार बंदीनों काम अने अनो अमल करवानी जवाबदारी करनल सेक्स प्रियर ने सौप से आज करनल सेक्स प्रियर ने आ काम मां मदद मढ़ी हती बरोडाना खंडे राओ गायक वाडनी उन्हें केवाई जे खंडे राओ गायाकवाड नी मदद मरता करनल सेक्सपीर ये गामे गामे जएने हत्यार बंदिनों काईदों लागू करियो हतों अन्हें जे गाम आ बाबत मां साथ न आपतू ए गामने आखे आखू गाम बाडी नाखवाम आऊतू यहां प्रस्णनी चर्चा करिये तो यहां दूझे के अडार्सुने सत्तावन ना विपलाव पचे गुजरात मा अथियार बंदिना पगलानों अमल करवानों कारिये सरकारे कौने स्वापियो हतूं तो यहां साचो जवाब आउसे बी करनल सेक्सपीर पचिना प्रस्णनी चर्चा करिये तो प्रस्णा पूझे हो छे के कॉंग्रेस नुवाजन धया पचे निच्चे नामाती कया नेताओ मवाडवादी एटले के नरम दढ़ना नेता तरीके ओड़खाता हता निचे क्रम आपेला जे नंबर एक सुरिंद्रनात बेनर्जी बे गोपाल कुष्णा गोखले त्रण अर्विंद गोष चार राष बिहारी गोष औने पांच बिपिन चंद्रपाल हाँ एक कोंगरेस ना अभी बाजन नीवाद करिये तो आपनने खबर हवी जोगे के आईनसी एटले के इंडियन नेशनल कौंगरेस अथो देन आपड़े गुजराती मा कहीशू भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेश आ आई एनसी एटले के भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेश ना आपड़ा गुजरात मा कुल चार अधिवेशन योजायला हाता अजादी पहला निवाद करिये तो जमा कॉंग्रेश न आपड़ा गुजरात मा बीजा नंबरनू जी अधिवेशन छे अपड़ा गुजरात मा ए इसविशन ओग्णीसोने साथ मा सूरत खाते योजायला एज़ भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेशन आधिवेशन मा कॉंग्रेस मां बे भाग पड़्या ठाए हाता किंदर ओलगअलग पड़िगिया एक दड़ जहालवादी दड़ तरीकि उढखाईू और बिजु दड़ मावाडवादी दड़ तरीकि उढखा उठा डवतल याँ आपणने प्रस्णवा मात्राने मात्र मवाडवादी इटले के नरमदर्णा नेता उने बक्वानी बात करी छे तो आपणे इयां ए नरमदर्णा जोडायेला नेता हुने सोच. मात नाम आपेला जे पाचे नाम नी चर्चा करिये तो सुरेंद्रनात बेनर जी युदे नरम डग मवलवादी डड़ मा संकड़ाएला हता जहाल वाधी और मवलवादी बनने डड़ना नेताओमा सु फर्क हतो जहाल वादी एटले के गरम दर्णा नेताओ उग्र क्रांती कारी प्रवुर्तियों मांता है एवू मांता के सांती पूर्वक सरकार नो विरोध न थाई शके अने एवू करवा जशू सांती पूर्वक विरोध तो सरकार आपड़ू कहीं सामबढ़ से नहीं एटले हिंसात मक प्रवुर्तियों करवा मां महीर हता जारे नरम दर्णा नेताओ वाद करिया तो एलो कोयों मांता के सरकार नो सांती पूर्वक ने अहिंसाना मार्गे विरोध करवानों थाई अने अलग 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 अथी इतले है जो ब्हट अथा बहले पक्स पडशकेए आन जे बहल halten बाग पड़सा एटले निताओं मां पण विबाजन थाश की सुर्इंद्रानात्बेनरजी मवडवादी नरम दर्णा नेतातरे कि ओडखाए लाजी ज्याने बिजो क्रम आपे लोगे गोपाल कुरुष्णा गोखले एपन नरम दर्णा नेता तरीकी ओडखाएला छे अलेके कॉंग्रेस नूँ विभाजन थसे पची अस्तुरिंदरनाथ बेनर जी अन्य गोपाल कुरुष्णा गोखले बनने अलेके कॉंग्रेस अब दर्णा नेता तरीकी ओडखाएला छे पांच्मों क्रम आपे लोगे लोच बिपीन चंदरपाल जहाल वादी दर्णा नेता तरीकी ओडखाएला छे हवाँ यहां आपने चर्चा करिए मवाडवादी यहले कि नरमदर्ना नेता हो नी तो जे पांच नाम लिदाय मा थी आपने खाली बेज नाम एवा हाता जने जहालवादी दर्ना नेता तरहेकी और खावया अने बे नाम काया हाता तो अर्विंद गोष अने विपिन चंद्रपाल अपने या सिते सित योग कही शकिए कि सुरिंद्रनाथ बेनर जी गुपाल कुछन गोखले अने राश बिहारी गोष आ त्रणज नेताओ अवालवादी दढ़ साथे संक्ड़ाएला हाता येले के नरम दढ़ना नेताओ तरीके उडखाता हाता अने आपने प्रस्ण मा खाली मवाडवादी दढ़ एकले के नरम दढ़ना नेताओ ने जुडखवानी वाद छे तो आपने मात्राने मात्र नरम दढ़ना नेताओ ने जुडखी शो आने त्रणज नाम सुरिंद्रनाथ बेनर जी ી ઓ઱્ષન, કુક્ચન , 5 ૅદ્ષને , 6 ૪ન્બ્ધારો ના્ર્થી થવ્ય૾ં , 5 ેbereવ્યુે . गोंपाल कुशन गोंखले अन रास भिहारी गोस्त अत्रन नेता हो अहीं आपेला जे छे ए मवाडवाद येड़ले के नरम दर साथे संक्राएला हता अपचीनों प्रस्ना पुछेलो छे निचे नामाती कया क्रांती कारी पंडीत ना हुलामना नामती जानीता हता ओप्षन आपेला छे चार ओप्षन ए अर्विंद गोष बी केसावलाल देश पांडे सी सरदार सी राणा अने डी स्यामजी क्रुष्ण वर्मा जवाबनी बाद करिये तो आ प्रस्ननों साचो जवाब आउसे डी स्यामजी क्रुष्ण वर्मा स्यामजी क्रुष्ण वर्मा पंडीत ना हुलामना नामती जानीता हता के वाई विज़ेमने पुतना जीवनकार दर्मियान दयानन्द सरस्वती ना सानिध्यमा रही ने वेद अने संस्क्रूत बाशान अभ्यास करेलो छे अपने या पुछेलो छे क्या करांतिकारी पंडित ना हुलाम नामती जानीता हता तो स्याम जी कुरुष्ण वर्मा एक वा व्यक्ति हता जे इतना हुलामना नाम थी जानीता हाता माटे साचो जवाब आउसे अप्शन डी स्याम जी कुरुष्ण वर्मा अगर जर्चा करिये तो अहीं प्रस्ण आपेलो जे कया मुगल शाषक ना समय गाड़ामा अमदावाद और खंभात नी तंक शाड मा रासी वाड़ा सी कव पड़वानी शरुवाद थाई हता अप्शन आपेला जे ए अकबर बी हुमायू सी जहांगीर और डी साज जहा हवे अमदावाद और खंभात नी तंक शाड़ामा चार चार जे ऊप्षन मा शाषको आपेला जे ए तमा मुगल शाषको जे गुजरात ना इतियास्ती वाद करिये तो अम्दाद ने खंबातनी टंक शाड मां सिक्काओ पड़ावनार मुगल शासको मां मात्रब्यज शासको न उल्लेक जुवाव मलेलो छे एमां एक शासक छे अकबर और बिजा शासक छे जहांगिर अप्शन मां बढ़ने नाम आपेला छे अकबर एमां आपेलो छे ऑप्शन मां अप्शन सी मां आपेलो छे जहांगिर अने यहां आपने पूछे लूजे का अमदाद न खंबातनी टंक शाड मां रासी वाड़ा सिक्काओ पाडवानी शरुवाथ कोना समय गड़ा थी थाया तो चर्चा करिया बढ़ने साशक को नित चर्चा करवी छे हुमायू और साह जहानी केम नहीं तो आ हुमायू और साह जहाना समय गड़ा मां आपने एवा कोई सिक्काओ जोवाँ मोड़े लान थी कि जो हमदाद न खंबातनी टंक शाड मां पड़ावां मां आव्या होई अकबरनू साशन जारे आउसे आपडा गुजरात मां त्यारे एवने अमदावद न खंबातनी टंक शाड मां पोताना नामना सिक्काओ पड़ावानी शरुवाद करावी है ती अकबरनू साशन जारे गुजरात मां आउसे त्यारे एना समय गाड़ा मां अमदावद अने खंबातनी टंक शाड मां एना नामना सिक्काओ पड़ावानी शरुवाद थी एटले एने एनना नामना सिक्काओ पड़ाव्या हाता और एने अमुल मां मुक्या हाता यहां आपने प्रस्ता मां चोखुझ पुछू छे के रासी वाडा सिक्काओ पड़वानी शरुवात कईया मुगल साशक ना समय गड़ा मा थे अकबर मां में अमना जू लेक कर्यों एने पुता नामना सिक्काओ पड़ायाई छे अने अमल मां मुक्केला छे यहां प्रस्ता पुछो जे रासी वाडा सिक्काओ तो जहांगीर जे के वो शाशक हतो जने पुताना साशनकार धर्मियान जयरे उनुँंँ शाशन आपला गुजरात मा आउसे त्यारे अमदावाद ने खंबातनी टंक शाडमा रासी वाडा सिक्काओ पड़ावानी शरुव प्रस्ण नों आपड़े साचो जवाब नक्की करीशू के ओप्षन सी जहांगिर इटले के जहांगिर ना समय गाड़ामा आमदावाद ने खंबातनी टंक्षाड मा रासी वाडा सिक्काव पाड़वानी शरुआ थे प्रस्ण नी चर्जा करिये तो प्रस्णा पुछे हो जे के सल्तनत काली इन कुजरात ना कया शासा के पौटु घिजोने द्यूमा वेपार करवानी छूट आपिया थे प्रस्णा पुछे हो जे के गुजरात ना कया शासा के पौटु घिजोने के दीव मा वेपार करवानी शूट आपिया गुजरात नी शासक शीधर सिद् twenties आपिलूचे के सल्तनत काली इन कुजरात नोच कई हो अचारे चार जे ओप्शन आपेला शे यो चार ओप्शन मा आपिला शासक को सल्तनत काली न कुजरात ना चे पन जवाब मागयों जे के ए कईयों साशक हतों के जाने पॉर्टुगीजों ने दिव माँ वेपार करवानी छूटा भी तो हियां साचों जवाब आवे छे मुझभफर शाह भी जो है पॉर्टुगीज दिव अने वेपारनी वाद करिये तो अथ्वा तो सिदे सिदी चर्चा करिया डिफिकल्टी ना भाग रूपे के तकलिप क्या पड़े तो पॉर्टुगीजों ना दिव साथे ना सबंद नी कोई चौकर सासको साथे सर्खामनी करिये तो अब अब दुर्शा बनने माउस कई रीते तो पहला आपड़े साचा जवाब नी चर्चा करी लिए पच्छी डिफिकल्टी नी बाद करिये तो जवाब में टीक करिया यहां ऑप्शन भी मुझभफर शा भी जो आउस एनी बाद कर बहारतू पर आक्रमण करसे तिया Avatar ऐं बाद मां दिल्ली सल्तनत नूँ शाशा नतो अनु डिली सल्तनत बंस कई बेठो बागल और तो लोधी वन्स अनना साशक कई हो हतो लोधी वन्स नू शाशक हतो इब्राहिम लोधी परण 버़े बाभर ज होवी जोए के यजिँद पान पतना प्रत्थम युद्ध तरीकी ओडखायु जे प्रस्थन था आपड़ने के एज यारे बाबर इस्विशन पंदर सुने 26 मा भारत उपर आक्रमन करसे त्यारे नी समान तर अपड़ा गुजरात मा कयो शाशक सत्ता उपर बैठो हतो तो आपड़ने खबर होवी जो ये के पंदर सुने 26 मा जारे बाबर भारत उपर आक्रमन करसे त्यारे दिल्ली नी गादियू पर लोधी वंस नो शाशक इब्राहिम लोधी बैठो हतो अने गुजरात नी गादियू पर सल्तनत कालीन गुजरात नो एक बाच्छा बैठो हतो जैनू नाम अतू आम मुजबफर सा करसा बाबर आकरमन करसे दोगाएँ नें ना कुझा आकरमन धी घबराहिने मुजबफर्सा ब violation एचले पॉर्टु घिजो नी मदद मागी हती। पॉर्टू घिजो एने मदद करवान वचन आपिऊ पन बड़ला माँ पॉर्टू घिजो ए आम मुझब फर्शा बीजा पासे दिव माँ वेपार करवानी छूट मागी पॉर्टू घिजो ना मदद नी जरूरत हती कौने तो मुझब फर्शा बीजा ने मदद लेवा माटे थाई ने पॉर्टू घिजो ने डिव माँ वेपार करवानी छूट आपी ने प्रस्ना उल्ले करेलो जहें के सल्तनकाली गुजरातना कया सासा के पॉर्टू घिजो ने दिव माँ वेपार करवानी छूट आपी हती तो आपड़े यहां एटलेट साचो जवाब लखी शूटू मुझब फर्शा बीजो असाचा जवाब ने आपड़े चर्चा करी ली थी हाथो डिफिकल्डी जोई लेए तो बहादूर साहनी में हमला जवाद करी हती तो एनी क्या जी आरे बहादूर साहने हुमायू साथे वेर बंदासे ने त्यारे हुमायू अने बहादूर साह वच्चे युद्ध थाशे इसवीशन पंदर्शो ने पांतरीश मां मंदसौर्ध नू युद्ध बतायू छे जे मुगल साहक हुमायू अन आपड़ा सलत्रत कालीन बहादूर साह वच्चे थाशे अन मंदसौर्ध नू युद्ध चे न हुमायू जीतियो हुतो बहादूर साह हारे हुतो अन युद्ध हारे हु एले हुमायू नी पकड़ थी बचवा माटे थे ने भागयो हुतो औने केवाई जे के चांपाने रने खंभात जिवास जईने छूपाजियो तो अमदावाद पोताना आत्माती जतू रियो एलेने दूख थियो अने जमदावाद नी सत्ता परत मिड़ाओ माटे थे ने पन पोर्टु घिजो नी मदद मागी है ती अने पोर्टु घिजो ये केवाईज ने मदद पन करी अने अमदावाद नो वहिवड पाचो अपावड आयोजे पने इस सरम जनक परिष्टिती माँ अने अमदावन वहिवड पाचो लिधो अने केवाईज आना बड़ला माँ एने पोर्टु घिजो ने दिव माँ किल्लो बांध वाद नी छूट पन आपी पछी आने नी बुल समझाई थी पर मोड आपी आपने खाली प्रस्ना पुछी होजे के दिव माँ व्यपार करवान शूट कोने आपी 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 आपने शाचो अने शाचो अने मुझभफर चा बिजो नेक्स्ट क्विस्टन जोई है तो प्रस्ना पुछी होजे निचना माथी कईू स्थापत्या बेगडाना समय गडामा नीर्मान पामेलू नथी चार अप्षन आपिलाचे ए दादा हरी निवाव, बियडालत निवाव, सी राणी रूप मती नी मस्जिद अने डी हाईबत खान नी मस्जिद प्रस्ना फरीती समझी है तो प्रस्ना माँ चोखुछ किदू जे के कईू स्थापत्या बेगडाना समय गडामा नीर्मान पामेलू स्थापत्या अलग बेगडाना समय गडामा नीर्मान पामेलू स्थापत्या अलग बेगडानू स्थापत्या अटले एशू कहवाई तो बेगडानू स्थापत्या अनो मतलब शू के स्थापत्या नीर्मान बेगडाय करायलू अशे आनो मतलब सुथा है, तो बेग्रानू साषन हशे त्यारे ना समय गडामा कोई विक्तिये कोई चौक स स्थापतिये नुर्मान करे लुआ शे यह अपने क्या शेक्ष की तुछ है कि कई श्थापतिया बेग्रानना समय गडामा निर्मान पामेलू नती अधालत नी वाव पन कोने बंदाई इछे तो वीरसी वागेलानी पत नी रूडा देवी अथवा रूडा बाईये बंदाविली छे अधालत नी वाव अधालत नी वाव अधालत नी वाव अधालत नी वाव महमद बेगडाना समय गडामा निर्मान पामिली छे मैं मनाज किदू कि प्रस्ण वाच वानों यहां किदू जे बेगडाना समय गडाना समय गडाना समय गडाना समय गडामा निर्मान पामेलू नथी अपने सोध वाव अधालत नी वाव अधालत नी वाव अधालत नी वाव रानी रूप मती नी मस्जीद ए बेगडाना समय गडामा निर्मान पामेलू यहां राखवानू कि दादा हरी निभाव पड़ालत निभाव राणी रूप मतिनी मस्जिद बेग्डाय नथी बंदाविली पन बेग्डाना समय गाडामा कोई चोकस व्यक्तियोय बंदाविली छे इटले आवा स्थपत्यों ए शासकना समय गाडाना स्थपत्यों कहवा छे और य समय गाडानी बाद करिये तो अपड़ा गुजरात मा अहमत्चा बाच्छा अथ्वा तो अहमत्चा पेलानू शासन अतुन त्यारे एज अहमत्चा बाच्छा अपड़ा गुजरात ना अमदा वाद मा जमालपूर विश्तार आवेलो छे आज जमालपूर नामना विश्ता एले आपडे वो कही शकीए के हैवत खाननी मस्जित निर्मान अहमत्चा बाच्छा ये करावेलू छे। एले स्थपत्य अहमत्चा बाच्छा ना समय गणाउन थो अने आपणे किदू जे करिए गल बेगणान समय गणाउन नथी। तो ये साचो जवाब कई होई शके, ओप्चन D है बद खान्नी मस्जिद, कान के आज थपत्य बेगणान समय गड़ामा निर्मान नथी पामेलू, आज थपत्य अहमत चा बाच्छाना समय गड़ामा निर्मान पामेलू छे, बाकिना त्रण जे श्थपत्यों छे, ये तो बे बद खान्नी मस्जिद, बेगणान समय गड़ामा निर्मान पामेली न थी, तो आपने एपन खबर हवी जोई है, के तो इस्थपत्य कोना समय गड़ामा निर्मान पामेलू अशे, तो अहमत चा बाच्छाना समय गड़ामा, निर्मान कोने करा वेलू छे, तो अहमत चा बा जाएला गुजरात ना इतियास ना प्रश्म है जवाब उन्य आपने विश्त्रूत सम्झूती साथे चर्चा करी जो पसंद आवे तो लाइक कर जो शेर पंड कर जो और यूटूब चैनल चे बुक बड़ ये सब्सक्राइब पंड कर जो थेंक यू